Hello students, you are welcome to my youtube channel R K tutorial. तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए एमसीक्यू वीडियो का एक सीरीज लेकर आ रहे हैं, जिसमें आपका क्लास 11th, 12th और 10th तीनों क्लास का सीरीज चल रहा है। आपको मालूम है कि ये लॉकडाउन लग चुका है और लॉकडाउन कब तक रहेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो चलिए हम लोग आज से, अ, एमसीक्यू का सीरीज लेकर चल रहे हैं। मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आज का इस वीडियो में हम क्लास 11th का फर्स्ट चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं, जो है the portrait of a lady. इसका ऑलरेडी हमने डिस्कस कर चुका है। Is the author of the portrait of a lady, इसका जो ऑथर है वो कौन है, लिखने वाले, स्टोरी को लिखने वाले कौन थे। तो चलिए हम लोग स्पीड में करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो हमको स्पीडली करना है, देखना है। तो इसका जो आंसर होगा, आप अपना पेन उठाएं और इसको टिक करें और देखते चलिए कि कहाँ तक आप सही है, क्योंकि हम आंसर भी बताते चल रहे हैं, आप टिक आउट भी पहले करते चलिए। तो चलिए इसका आंसर जो है वो आपका पहला है, आप आंसर इसमें देख रहे हैं कि इसका आंसर है वो है खुशवंत सिंह, मतलब बी है, रस्किन बॉन्ड नहीं है। इसका आंसर क्या है, खुशवंत सिंह है। चलिए अगला क्वेश्चन आप देखिए नंबर 2 में है कि who is the main character of the chapter the portrait of a lady. इस चैप्टर को जो आप पढ़े थे इसमें जो मेन कैरेक्टर क्या है, आखिर किसके लिए आप इस स्टोरी में हम लोग क्या पढ़े थे। तो आपने देखा था किसके बारे में पढ़े थे, कहता है मदर, तो नहीं, ये तो मदर के बारे में नहीं था, सिस्टर, ग्रैंड मदर, डॉटर, तो आप तो आंसर जान ही रहे हैं। इसका आंसर क्या है, ग्रैंड मदर है। अगला आंसर की, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्ड में हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में ये आपसे बोलता है कि how did the grandfather in the portrait hung on the wall look like. आपको याद होगा जब हम स्टोरी पढ़ा रहे थे तो हम बताए थे कि उनके साथ जो है ग्रैंड फादर जो है, जो हु हैज़ ऑलरेडी डाइड, जो ऑलरेडी वो क्या हो चुके हैं, वो मर चुके हैं, तो उनका जो फिगर था वो टंगा हुआ था वॉल में, दीवार में टंगा हुआ था। तो आखिर वो कैसे दिख रहे थे, तो आपको आंसर याद होगा कि आंसर, आंसर क्या था, इसका आंसर ए था। वो ओल्ड दिख, काफ़ी ओल्ड थे, लॉन्ग, लॉन्ग वाइट बियर्ड, लंबा लंबा दाढ़ी था, एंड वन बिग टर्बन, और जो है अपने साथ वो टर्बन बांधे हुए थे जैसे कि पंजाबी लोग बांधते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिए नंबर 4 में जो है वो आपसे क्वेश्चन ये कहता है कि how did the grandmother look, grand माँ जो है वो कैसी दिखती थी। तो ये तो सीधा सी है, हम आपको एग्जाम्पल में बताया था कि जिस प्रकार रामायण में एक जो मंथरा थी वो बस उसी के जैसा, वो बस उसी को याद करके रखना था। तो कैसे थी, तो जो थी वो काफ़ी ओल्ड थी, शॉर्ट थी और स्लाइटली बेंट, मतलब थोड़ा सा झुकी हुई थी और थोड़ा हेल्दी थी, फैट थी। चलिए आपको तो आंसर समझ में आ ही रहा होगा। और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो उसको उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि आज से जो है हम इस चैप्टर का सीरीज लेकर के चल रहे हैं, हर दिन आपको एक चैप्टर पढ़ने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, नंबर 5 में देखते हैं वो क्या कहता है। नंबर 5 में ये कहता है कि when did the author's parent leave him with his grandmother. अब कहते हैं इसमें जो ऑथर है तो ऑथर का जो रोल निभा रहा था वो कौन थे, वो ग्रैंड सन थे।
तब इसमें फाइव में देखिए कहता है when did the author parents leave him with his grand mother, अपने ग्रैंड माँ के साथ जो है वो कब से छोड़ दिए थे? तो कहते हैं कब, when he was a kid या when he was an infant, when he become a teenager and when he fail and become a teenager. नहीं, ऐसा नहीं है, हम लोग आंसर इसका डायरेक्टली देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इसका जो है वो फाइव का ए था answer, when he was a kid, जब वो काफ़ी छोटा था ना तो उसी समय से वो अपने साथ हो रह रहे थे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। सिक्स में देखिए क्या लिखा हुआ है। सिक्स कहता है कि which animal did the grand mother use to feed in the village. अब आप याद कीजिए कि जब वो अपने साथ, जब ग्रैंड मदर जो है वो अपने ग्रैंड सन के साथ जब स्कूल जाती थी तो आखिर कौन सा ऐसा एनिमल था या क्या कौन सा एनिमल की बात कर रहा है। अगर बर्ड की बात करता तो हम लोग यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाता, एक डॉग का ऑप्शन आ जाता, एक स्पैरो का ऑप्शन आ जाता, लेकिन ये कहता है एनिमल्स की बात कर रहे हैं तो हम लोग एनिमल्स की जब बात करते हैं तो इसको आंख बंद करके हम लोग इसका आंसर लगाएंगे, ये डॉग को खिलाया करती थी। आपको याद होगा ना, स्टेल चपाती है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आप देखिए, सेवन में क्या कहता है आपसे, what did the author eat for breakfast. Author जो है वो ब्रेकफास्ट में क्या खाया करते थे? तो, तो सीधा सी बात था, वो thick and stale chapati with a little butter and sugar spread on it, एकदम काफ़ी अच्छा सा बटर उसमें लगाती थी, शुगर थोड़ा थोड़ा उसमें डाल देती थी, है ना, और मोटे मोटे जो स्टेल चपाती वही बासी रोटी जो है वो खाती थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर सेवन का ए हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर एट, एट जो है क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि why would grand mother accompany the author to he author to his school. This is very important question है। कहते हैं कि आखिर क्या वजह थी जो ग्रैंड माँ जो है वो ग्रैंड सन के साथ स्कूल जाती थी। तो पहले ऑप्शन में आपसे कहता है कि to keep an eye on him, मतलब क्या उनके ऊपर ध्यान रखने के लिए? नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता था कभी। To wait for him to take him back to home, क्या उसको घर वापस लाने के लिए? नहीं। Because of the temple attach to school, हाँ यही इसका आंसर है। मतलब वो जाते थे क्योंकि बगल में एक मंदिर था जहाँ पर वो दादी माँ वहीं पर जाती थी और वो, वो साथ में जो है वो अपना स्कूल क्लास करते रहता था और ये जो है वो मंदिर में आती थी और स्क्रिप्चर पढ़ती थी, धार्मिक किताबें पढ़ते रहती थी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम लोग नाइन देखते हैं। तो where the parents of the author, है ना, अब कहता है कि जो पेरेंट्स जो थे वो कहाँ रहते थे, आखिर क्या वजह थी कि वो दादी माँ के साथ रहते थे। तो आपको ये पता है ना कि वो कहाँ रहते थे, वो सिटी में रहते थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नाइन का बी आंसर हो जाएगा, वो सिटी में ही रहते थे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में, टेन में चलते हैं। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसमें बने रहें, है ना, और अपना टेस्ट इसको टिक आउट करते रहें, आप कितना सही मार पाते हैं। बाकी तो आंसर आपको बता ही रहे हैं, है ना। अब देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कहता है कि what would the grand mother do in the temple on a daily basis. जब ग्रैंड माँ जो है, अभी हम उसके अगला क्वेश्चन नाइन में हम लोग डिस्कस कर ही दिए है, what should what would the grand mother do in the temple on a daily basis. वो एवरी डे क्या करती थी, स्कूल जाती थी, टेम्पल में जाती थी, तो आखिर कुछ तो करती होगी ना, तो क्या करती थी, ये सीधी बात है, आपको याद होगा। नंबर टेन का बी आंसर था रीड स्क्रिप्चर, वो धार्मिक किताबें पढ़ा करती थी।
अब आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 देखिए क्या कहते हैं, what was the turning point of the friendship between grand mother and author. Very important question था, आप कह सकते हैं मेन थीम इसमें है भी है कि आखिर आपको ये पता होगा ग्रैंड माँ जो है, ग्रैंड माँ और ग्रैंड सन दोनों काफ़ी हैप्पीली रह रहे थे, बहुत खुशीपूर्वक रह रहे थे, कितना अच्छे से उन लोग को दोस्ती थी। लेकिन कहता है कि आखिर बीच में ऐसा क्या एक टर्निंग पॉइंट मिलता है, क्या ऐसा एक मोड़ मिल जाता है कि दोनों एक अलग अलग हो जाते हैं। देखते हैं क्या होता है। उनका जो टर्निंग पॉइंट था, कहता है कि when his parents call them both to the city. आपको याद होगा कि जब दोनों एक साथ यहाँ पर अकेला रहते थे, लेकिन उसके जो पेरेंट्स हैं वो क्या करते हैं कि दोनों को, दादी माँ और ग्रैंड सन दोनों को क्या कर लेते हैं, वो सिटी में बुला लेते हैं। तो इसका आंसर तो हमको दिख रहा है, आपका आंसर इसका बी हो जाएगा, और ऐसा कोई ऑप्शन तो है नहीं। नंबर ट्वेल्व में आप देख लीजिए क्या है। नंबर ट्वेल्व आपसे ये बात करता है कि where did the author go to study in the city. हाँ, कहता है जब ऑथर जो है वो कहाँ जाती है, सॉरी जो ऑथर जो है वो सिटी चले गए, तो सिटी जाने के बाद क्या उनकी पढ़ाई छोड़ दी गई है, पढ़ाई छोड़ा दिया गया था उनके पेरेंट्स के द्वारा? नहीं, क्या हुआ था, कहता है where did the author go to study in the city. तो कहाँ गए थे पढ़ने के लिए, तो उसका पढ़ाई करने के लिए जो है वो लोग इंग्लिश स्कूल, इंग्लिश स्कूल में गए थे, इंग्लिश मीडियम स्कूल में चले गए थे। और अभी कैसे चले गए थे, तो बाई बस गए थे। आप याद करते रहें उसको, देखें ध्यान से। हम लोग स्पीडली चलते हैं थोड़ा, नहीं तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछता है कि what made the grandmother unhappy about the author's new school. हाँ, अब आपको ये भी मालूम होगा, आपको पता है कि घर पे आप जब जाएंगे तो फिर अब से भी आप अपने दादी माँ या दादाजी के बारे में जब याद करेंगे, उनको ये बताएंगे कि हम इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं, तो नाम सुनकर के उनको गुस्सा आ जाता है कि वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हो। तो उसी प्रकार जो यहाँ भी है, वो दादी माँ क्या करती है, देखिए, what made the grandmother unhappy about the author's new school. जब ऑथर जो है स्कूल, अपने न्यू स्कूल में जब जाते हैं तो वहाँ जब जाने के बाद उन्हें क्या होता है, आखिर क्या ऐसा वजह थी कि वो काफ़ी उदास रहने लगती है। तो देखिए इसमें जो हम लोग को ये दिख रहा है ऑप्शन जो है, कहता है कि the fact that she could no longer help him with the lesson. हाँ, ये भी आंसर हो सकता है, लेकिन हम लोग पहले उसको पढ़ लेते हैं कि आखिर एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो जाए। फिर कहते हैं because they were in city, क्या उन लोग शहर में थे? नहीं। Because she didn't understand English, because she didn't understand English and could no longer help him with the lesson. हाँ देखिए हमको लग रहा था कि और भी आंसर हो सकता है, तो अगर इसमें देखिए ये भी हो सकता है आंसर, ये भी हो सकता है, है ना, because she, अब उनको इंग्लिश नहीं आती थी, है ना, वो इंग्लिश नहीं समझते थे। तो अब यहाँ पे हम लोग को देखना है कि तीनों से आखिर जो बेस्ट है वो कौन सा है। तो बेस्ट में आप ये देख रहे हैं कि नंबर डी में जो है because she didn't understand English and could no longer help him with the lesson. आपको ये मालूम होगा जब पढ़े होंगे तो पढ़ा रहे थे उसमें बताए थे कि जो दादी माँ जो थी वो हमेशा होमवर्क कराती थी, वो हमेशा रेडी कराती थी, स्कूल जाना है, कब जाना है, क्या खाना है, कैसे खाना है। भले वो बोरिंग हो जाते थे लेकिन फिर भी वो साथ में ही रहते थे। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। नंबर फोर्टीन में चलते हैं हम लोग। फोर्टीन में कहता है कि why didn't the grandmother like music. हाँ ये कहता है कि जो ग्रैंड मदर जो है म्यूजिक को क्यों पसंद नहीं करती है। तो चलिए इसका आंसर जो हम लोग ये देख लेते हैं। कहता है it was the monopoly of harlot and beggars and not mean for gentle folk. इसका आंसर तो हमको लगता है फोर्टीन का ए होगा आंसर, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं नंबर फिफ्टीन में है, कहते हैं कि how did grandmother spend her time in the city. Grand माँ जो है वो अपना टाइम स्पेंड कैसे करते थे? तो चलिए स्पिनिंग द वेल, आंसर क्या हो जाएगा इसका? स्पिनिंग द वेल। हम ऑप्शन नहीं पढ़ रहे हैं, ऑप्शन आप पढ़िए, वीडियो को बीच में पॉज कर लीजिए, इसके बाद फिर आप उसको पढ़ते चलिए, नहीं तो फिर पता चला कि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। चलिए नंबर सिक्सटीन में हम लोग देख लेते हैं। सिक्सटीन में आपसे क्या कहता है कि how did the grandmother spend her afternoon every day. उसमें देखिए आप कैसे टाइम स्पेंड करते थे, और यहाँ पे आपसे बात करता है कि एवरीडे आफ्टरनून में वो क्या करती थी। तो आपको पता होगा कि आफ्टरनून में जो है by feeding hundred of sparrow, वो हमेशा दोपहर में क्या करती थी, वो खाना खिलाती थी। किसको? स्पैरो को। आप ये देखे थे ना कितना स्पैरो के साथ उनका लगाव था, है ना। वो हर जगह जितने भी स्पैरो आते थे कहीं बैठ जाते थे, फिर भी उनको कोई नुकसान नहीं होता था, कोई उनको कोई दुखी नहीं होता था। नंबर सेवनटीन देखिए आपका नंबर सेवनटीन में क्या कहता है कि what happen when the author move abroad to study for five years. हाँ, ये अगला पॉइंट इनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अगला कहता है कि what happened when the author move abroad to study for five years. जब वो क्या कर जाते हैं, कहीं बाहर विदेश चले जाते हैं अपना पढ़ाई करने के लिए, तो आखिर वो दादी माँ जो है ना, अपन उनका दादी माँ का रिएक्शन कैसा हुआ था? तो आपको याद होगा कि रेलवे स्टेशन गया था ना वो, तो रेलवे स्टेशन गया तो क्या करते थे, grandmother bid goodbye by silently kissing his his forehead. मतलब इतना दुखी थी कि वो कुछ तो अपना इमोशन को, फीलिंग को दिखा नहीं पा रहे थे, लेकिन फिर भी वो साइलेंटली किस करती है और उसको अलाउ करती है जाने का। चलिए अगला नंबर एटीन देखते हैं। एटीन में आपसे क्या कहता है, एटीन आपसे बोलता है कि what change come in the grandmother's evening schedule. अब कहता है कि ग्रैंड माँ के जो इवनिंग शेड्यूल में क्या चेंजिंग हो गया था, तो हो गया था she collect the women of the neighbour. आपको पता था ना कि वो बगल के जितने भी नाइबरहुड थे, जितने भी पड़ोसी महिलाएं थी, उनको बुलाई थी डांस करने के लिए, सिंगिंग करने के लिए कि चलो है ना, मेरा वॉरियर आ रहा है, मेरा योद्धा आ रहा है। तो इसका एटीन का हो जाएगा ना आंसर नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग नाइनटीन में, what happened when the grandmother didn't pray for the first time. चलिए अब हम लोग जो है देखते हैं कि वो क्या होता है जब ग्रैंड माँ जो है उस दिन देखिए कि जब ग्रैंड सन आया हुआ है तो काफ़ी इतना खुश हो जाती है, है ना, कि वो रात तो शाम को काफ़ी इंटरटेन करती है, काफ़ी सिंगिंग करती है और काफ़ी वेलकम करती है। That means we can say that. इसके बाद तो इसका हमने आंसर देखा कि she fell ill the next day. तो आपको पता था अगले दिन क्या हो गई थी, काफ़ी तबीयत खराब हो गई थी। अगला क्वेश्चन नंबर हम लोग ट्वेंटी देखते हैं, how did the grandmother react to her illness. अब ग्रैंड माँ जो है वो क्या कही थी, है ना, आप कहानी सुने होंगे कभी, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि उनको जब मरना होता है तो उसके पहले तो उनको कुछ ना कुछ इंडिकेशन होता है, और ये कहते हैं मजाक में ही कहें जैसे भी हो, लगता है कि आज हम जिंदा नहीं रहेंगे, लगता है आज मेरा ये अंतिम दिन है। उसी तरह से हमारे दादी माँ भी जो है ये भी कही थी, बोल रही थी कि हमको तो लगता है कि जो कंडीशन आज हम गुजर रहे हैं, लगता है she said her end was near. वो बोली क्या कि लगता है कि आज मेरा जो अंतिम दिन है, है ना, गो टू हेवन, स्वर्ग जाने का, वो लगता है वह आ चुका है।
चलिए अब हम लोग पहुंच चुके हैं 21 में, देखते हैं कितना क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच पाते हैं। ज़्यादा वीडियो लंबा होगा तो उसको फिर बीच में ही कट कर देंगे। चलिए what question number 21 में है कि what did the grandmother do in her final hours. हाँ, अगला कहता है कि आखिर वो फाइनल आवर्स में जब अंतिम स्टेज में पहुंच ही चुकी है, सोच ही गई कि हमको मरना ही है, तो आखिर वो क्या करती है, देखते हैं। Silently praying and telling her beads, वो चुपचाप क्या करती है, वो प्रेइंग करना स्टार्ट कर देती है, है ना, वो कुछ किसी से बातें नहीं करती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 21 का सी हो जाएगा आंसर। चलिए अब नंबर 22 है, नंबर 22 आपसे देखते हैं, कहता है क्या, how did the grandmother die. हाँ, कहता है कि जो ग्रैंड माँ जो है वो मर कैसे मर जाती है, है ना, क्या कर रही थी वो, कहता है क्या वो हॉस्पिटल में मरी नहीं, स्लीपिंग कर रही थी तब मरी, या फिर उसमें से फिर कहता है कोई नहीं, नहीं ऐसा नहीं हुआ था। तो 22 में आपने देखा कि during telling beads laying on the bed, बेचारी चुपचाप बेड पे पड़ी हुई थी, और आपको याद होगा वो रोजरी माला वो बेड पर पड़ी थी और उसको काउंटिंग कर रही थी, है ना। तो क्या था डे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 22 का, 22 का ए हो जाएगा आंसर। अब चलिए नंबर 23 में अब हम लोग देख लेते हैं क्या है 23 में। 23 आपसे ये कहता है कि how did the sparrow express their sorrow at the death of their grandmother. हाँ, बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप ये देखें कि अगर आप एनिमल्स के साथ आप जितना प्रेम करेंगे वो आपके साथ उतना ही प्रेम करता है। We should never hurt any animals और any creatures, we can say that. किसी भी क्रिएचर्स को आप उसे हर्ट नहीं करना चाहिए। As far as possible you have to save it, जहाँ तक संभव हो उसे बचाना चाहिए। कहता है कि how did the sparrow express their sorrow at the death of their grandmother. आपको याद होगा कि जब वो डेथ जब मर जाती है तो देखिए कि बहुत थाउजेंड्स ऑफ स्पैरो जो है अगल बगल पड़े हुए थे। तो पड़े होने के बाद आपने देखा था कि किस प्रकार वो साइलेंटली चुपचाप थे, है ना। जब उनके दादी माँ जो है, जो उनके जो माँ है, ऑथर की जो माँ थी, वो देती है खाने के लिए, लेकिन क्या उसे टच करती है, वो नहीं टच करती है। मतलब ये कहते हैं they came and sat silently in the veranda. वो कहाँ बैठी हुई थी, वो बेचारे जितने भी आए वो चुपचाप आए, इसलिए आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, 24 में पहुंच चुके हैं हम लोग। जितना भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम सब लिखिए दिए हैं। मैं जहाँ तक उम्मीद है कि अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछेगा तो इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा कहीं भी, चाहे वो डीप में जाए या फिर किसी तरह का क्वेश्चन पूछे, इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा। चलिए हम लोग अगला देखते हैं। नंबर 24 में है कि what happened when they took the grandmother's corpse away. अब देखिए यहाँ पे एक कॉर्प्स है ना, एक होता है क्रॉप्स और एक होता है कॉर्प्स, दोनों में डिफरेंस आप समझेंगे। तो क्रॉप्स का मतलब ये हो जाता है फसल, लेकिन यहाँ पे है डेड बॉडी, कॉर्प्स किसका डेड बॉडी, तो ग्रैंड माँ का डेड बॉडी, यहाँ देखिए लिखा हुआ ना। कहते हैं what happened when they took the grandmother's corpse away. क्या होता है जब वो क्रिमिनेशन के लिए जो है दाह संस्कार करने के लिए दादी माँ को बॉडी को जब वहाँ से उठाते हैं, तो आपने देखा था ना क्या करते थे, बर्ड्स फ्ली अवे क्वाइटली। चलिए हम लोग डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। बर्ड्स फ्ली अवे क्वाइटली, वो जितने भी बर्ड्स थे वो सब के सब क्या हो जाते हैं, वो चुपचाप उठ करके चले जाते हैं बिना कुछ कहे पूछे, कोई नॉन स्टॉप चुपचाप चले जाते हैं। ऑथर की माँ उन्हें खाने के लिए भी देते हैं, लेकिन देखा कि वो छुआ भी नहीं उन लोगों ने। चलिए अगला क्वेश्चन है हम लोग 25 में है। 25 में देखिए क्या कहता है, कि how did you feel about the character of the grandmother in the chapter. हाँ, कहता है कि how do you feel about the grandmother, sorry, how do you feel about the character of the grandmother in the chapter. इसमें ग्रैंड माँ का जो कैरेक्टरिस्टिक्स था वो कैसा था। तो आप कह सकते हैं कि इस, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। आपने देखा था ना कि लगभग ट्वेंटी ईयर्स तक उनका सेम एज में ही दिखती थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव का बी हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं हम लोग ट्वेंटी सिक्स नंबर में। ट्वेंटी सिक्स कहता है कि where was the author's grandfather's portrait place. हाँ, वो तो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन हमको लगा कि ये भी क्वेश्चन एक बन सकता है तो हमने इसको बना दिया है। कहता है कि where was the author's grandfather's portraits place. जो ग्रैंड फादर जो थे, ऑथर का जो दादाजी थे, उनका जो फोटो आपको पता है कि वो ऑलरेडी मर चुके हैं, लेकिन उनका फोटो जो है कहाँ टंगा हुआ था। तो आप तो देख ही रहे हैं कि जो किसी का फोटो है तो हम लोग कहाँ टांग के रखते हैं, आपको तो पता ही है। Hung above the mantel piece, इसका आंसर सी था, ये तो है ना, ये हंग एबव ऊपर में था, तो इसका आंसर ये हो गया। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स का बी हो गया आंसर। चलिए अब अगला हम लोग देखते हैं ट्वेंटी सेवन। अब हम लोग बहुत करीब पहुंच चुके हैं। कहता है did the author bother to learn the morning prayers that his grandmother recited. आप देखिए क्या कहता है, आपको याद होगा जब स्टोरी हम आपको पढ़ा रहे थे तो आपको याद होगा कि जब वो तैयार करती थी, नहलाती थी, खाना खिलाती थी, बात भी करती थी, तभी उसके साथ वो गाना गाते रहती थी हमेशा। वो प्रेयर कुछ ना कुछ वो इनऑडिएबल प्रेयर, मतलब जो बाहर सुनाई देता था, मतलब ऐसा जो गाना गाती थी वो, कि जिसको कि ऑथर जो है वो क्या करता था, वो कहता है कि ये क्या गा रही है वो मुझे मालूम नहीं है, हम वो पसंद नहीं करते हैं, लेकिन वो कितना अच्छा गाती है ये मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। वो काफ़ी वो अच्छा से ध्यानपूर्वक सुनते थे। तो आंसर तो सीधी दिख रहा है, इसका आंसर तो क्या हो जाएगा, he listen but didn't bother to learn, मतलब वो सुनते थे, ध्यान से सुनते थे, लेकिन वो कभी सीखने का प्रयास नहीं किया। ठीक है, चलिए ट्वेंटी एट में अब हम लोग देख लेते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, कम से कम आपको तो एक लाइक बनता है ताकि हमें ये पता चले, और कमेंट भी कीजिए किसी तरह का कोई समस्या हो तो आप हमको बताएं। अब कहता है ट्वेंटी एट में देखिए कि when was their common link of friendship snapped. हाँ, कहता है कि उसका जो बीच का जो स्टॉप्ड हो जाता है, मतलब कह सकते हैं कि आखिर क्या कब उन लोगों की जो रुकावट आ जाती है, उनकी जो दोस्ती है कब आ जाती है रुकावट में। तो हम लोग देखते हैं इसका कि when he went to the university they were given separate room, मतलब जो यूनिवर्सिटी चले जाते हैं उनको स्पेशल रूम मिल जाता है दादी माँ को, तब वो काफ़ी दुखी हो जाती है, है ना। अब देखते हैं ट्वेंटी नाइन में देखिए क्या कहता है। ट्वेंटी नाइन आपसे ये कह रहा है कि what was grandmother's reaction when the author was going abroad.
जब वो बाहर जा रहे थे पढ़ाई करने के लिए तो दादी माँ का रिएक्शन कैसा था, आपको याद होगा ना। तो तो इसका आंसर क्या था, वो हैप्पी थी? नहीं, वो तो हैप्पी नहीं थी भाई, सैड भी नहीं थी। कहते नॉट इवन सेंटिमेंटल, वो नहीं तो ज़्यादा खुश थी और ना ज़्यादा उदास थी। उनको लगा कि ठीक है जा ही रहे हो तो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। अब 29 के बाद अब हम लोग लास्ट चलते हैं 30। I think this is your last question, हमको लगता है ये लास्ट ही होगा। अब थर्टी में हम थर्टी में हम लोग देख लेते हैं कि what was her reaction when he came back after 5 years. अब देखिए एक क्वेश्चन हमने बनाया कि जब वो जा रहे थे तो कैसा हुआ और जब वो आए थे तब कैसा हुआ। आपने देखा था ना कि वेलकम किए थे जस्ट लाइक वॉरियर, ऐसा लग रहा था जो हमारे घर में कोई योद्धा आया हुआ है। What was her reaction when he came back after 5 years, क्या रिएक्शन होता है 5 इयर्स के बाद जो वापस आते हैं तब। तो ये तो देख ही रहा है, glass clasp the author in her arms and said prayers. इसका आंसर क्या हो जाएगा, 30 का बी हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स आपको यह वीडियो कैसा लगा आप ये मुझे ज़रूर बताएंगे, क्योंकि आज से ये वीडियो का सीरीज चल रहा है, हर दिन आपको एक एक चैप्टर पढ़ने को मिलेगा। आप उसको देखें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, ताकि लॉकडाउन में हो सकता है कि झारखंड सरकार कब आपसे एग्जाम ले ले, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए आप अपना प्रिपरेशन को रोकेंगे नहीं, अपना प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए। Thank you, thanks for watching this video. चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।